दोस्तों नमस्कार, कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे और पढ़ाई लिखाई कर रहे होंगे। दोस्तों दोस्तों जो लेखक एवं रचनाओं की सीरीज है उसमें आज हम दूसरे सीरीज के साथ आए हैं। तो चलिए प्रश्नों को करते हैं मित्रों। प्रश्न नंबर एक है मित्रों, झूठा सच किसका उपन्यास है? झूठा सच किसका उपन्यास है? ऑप्शन ए है मित्रों उपेंद्र नाथ अश्क, ऑप्शन बी है एस पाल, ऑप्शन सी है नागार्जुन, ऑप्शन डी है रांगेय राघव। तो झूठा सच किसका उपन्यास है मित्रों? ये एसपाल जी का है। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा मित्रों। अगले प्रश्न में चलते हैं। अगला प्रश्न है साथियों, बाणभट्ट की आत्मकथा किस विधा की पुस्तक है? बाणभट्ट की आत्मकथा किस विधा की पुस्तक है? ऑप्शन ए है मित्रों जीवनी, ऑप्शन बी है आत्मकथा, ऑप्शन सी है रेखा चित्र, ऑप्शन डी है उपन्यास। तो बाणभट्ट की आत्मकथा किस विधा की पुस्तक है मित्रों? ये उपन्यास है। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा साथियों। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है मित्रों, इनमें से हजारी प्रसाद द्विवेदी का उपन्यास कौन सा है? इसमें हजारी प्रसाद द्विवेदी का उपन्यास देखना है कौन है। तो ऑप्शन ए है मित्रों सुनीता, ऑप्शन बी है तितली, ऑप्शन सी है पुनर्नवा, ऑप्शन डी है सन्यासी। तो सुनीता कल हम आपको बताए थे ये जैनेन्द्र जी का हो जाएगा, और तितली जो हो जाएगा ये जयशंकर प्रसाद जी का हो जाएगा, और हजारी प्रसाद द्विवेदी का ये पुनर्नवा होगा। तो ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा मित्रों। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है साथियों, वैशाली की नगर वधु किसका उपन्यास है? वैशाली की नगर वधु किसका उपन्यास है? ये फेमस है बहुत, परीक्षाओं में ज्यादा पूछा जाता है, और इस पे शायद डॉक्यूमेंट्री या पिक्चर बना हुआ है कोई, है अच्छा उपन्यास है, पढ़िएगा अगर कभी मिलेगा तो। ऑप्शन ए है मित्रों जैनेन्द्र, ऑप्शन बी है अमृतलाल नागर, ऑप्शन सी है आचार्य चतुरसेन शास्त्री, ऑप्शन डी है मित्रों भगवती चरण वर्मा। तो वैशाली की नगर वधु किसकी किसका उपन्यास है? ये आचार्य चतुरसेन शास्त्री का है मित्रों। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं मित्रों। अगला प्रश्न है, हिंदी के सुप्रसिद्ध आंचलिक उपन्यासकार इनमें से कौन है? इनमें से बताना है कि हिंदी के सुप्रसिद्ध आंचलिक उपन्यासकार कौन है मित्रों। ऑप्शन ए है प्रेमचंद, ऑप्शन बी है रांगेय राघव, ऑप्शन सी है फणीश्वर नाथ रेणु, ऑप्शन डी है अमृत राय। तो हिंदी के सुप्रसिद्ध आंचलिक उपन्यासकार मित्रों फणीश्वर नाथ रेणु जी हैं। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा साथियों। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है मित्रों, अनामदास का पोथा किसका उपन्यास है? अनामदास का पोथा किसका उपन्यास है? ऑप्शन ए है मित्रों उपेंद्र नाथ अश्क, ऑप्शन बी है मोहन राकेश, ऑप्शन सी है हजारी प्रसाद द्विवेदी, ऑप्शन डी है देवराज। तो अनामदास का पोथा किसका हो जाएगा? ये हजारी प्रसाद द्विवेदी का उपन्यास है मित्रों। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं।
अगला प्रश्न मित्रों, सारा आकाश क्या है? सारा आकाश, इसके लेखक कौन है? ऑप्शन ए है मित्रों कमलेश्वर, ऑप्शन बी है मोहन राकेश, ऑप्शन सी है राजेंद्र यादव, ऑप्शन डी है मित्रों मन्नू भंडारी। तो सारा आकाश के लेखक कौन है मित्रों? ये राजेंद्र यादव जी हैं। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। वीडियो को लाइक करते रहिएगा मित्रों। अगला प्रश्न है मित्रों, इनमें से शिव प्रसाद सिंह का उपन्यास कौन सा है? शिव प्रसाद सिंह का उपन्यास इसमें बताना है कौन सा है मित्रों। ऑप्शन ए है नीला चांद, ऑप्शन बी है डाक बंगला, ऑप्शन सी है औरत, ऑप्शन डी है राग दरबारी। तो इसमें शिव प्रसाद सिंह का उपन्यास कौन सा हो जाएगा? औरत। ये ऑप्शन सी जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा साथियों। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है मित्रों, इनमें से राजकमल चौधरी का उपन्यास कौन सा है? इसमें से राजकमल चौधरी का उपन्यास बताना है। ऑप्शन ए है मछली मरी हुई, ऑप्शन बी है एक पति के नोट्स, ऑप्शन सी है परख, ऑप्शन डी है मन वृंदावन। तो राजकमल चौधरी जी का उपन्यास कौन सा हो जाएगा? ये मछली मरी हुई जो है ये राजकमल चौधरी जी का उपन्यास हो जाएगा। ठीक, तो ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं मित्रों। अगला प्रश्न है आधा गांव। आधा गांव ये उपन्यास है। ठीक, आधा गांव उपन्यास के लेखक कौन है? ऑप्शन ए है मित्रों उदय शंकर भट्ट, ऑप्शन बी है राही मासूम रजा, ऑप्शन सी है नागार्जुन, ऑप्शन डी है राजेंद्र यादव। तो आधा गांव के लेखक कौन हो जाएंगे मित्रों? ये हो जाएंगे राही मासूम रजा। ऑप्शन बी इसका सही और सटीक उत्तर हो जाएगा साथियों। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है मित्रों, मानस का हंस किसके जीवन पर आधारित उपन्यास है? क्या है? मानस का हंस किसके जीवन पर आधारित उपन्यास है? ऑप्शन ए है मित्रों सूर, सूर मतलब सूरदास, ऑप्शन बी है कबीरदास, ऑप्शन सी है तुलसीदास, ऑप्शन डी है रसखान। तो मानस का हंस किसके जीवन पर आधारित है साथियों? ये तुलसीदास के जीवन पर आधारित है। ऑप्शन सी इसका सटीक उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है साथियों, तमस उपन्यास के लेखक कौन है? इसमें पूछा गया है तमस उपन्यास के लेखक कौन है? ऑप्शन ए है कमलेश्वर, ऑप्शन बी है भीष्म साहनी, ऑप्शन सी है रमेश वच्छी, ऑप्शन डी है निर्मल वर्मा। तो तमस उपन्यास के लेखक कौन हो जाएंगे मित्रों? ये भीष्म साहनी जी हो जाएंगे। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा साथियों। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है मित्रों, लाल टीन की छत, लाल टीन की छत किसका उपन्यास है? ऑप्शन ए है कमलेश्वर, ऑप्शन बी है धर्मवीर भारती, ऑप्शन सी है निर्मल वर्मा, ऑप्शन डी है कृष्णा सोबती। तो लाल टीन की छत किसका उपन्यास हो जाएगा मित्रों? ये निर्मल वर्मा जी का हो जाएगा। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा साथियों।
अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है साथियों, महाभोज उपन्यास की लेखिका कौन है? महाभोज उपन्यास जो है इसकी लेखिका कौन है मित्रों? तो ऑप्शन ए है उषा प्रियंवदा, ऑप्शन बी है मृदुला गर्ग, ऑप्शन सी है कृष्णा सोबती, ऑप्शन डी है मन्नू भंडारी। तो महाभोज उपन्यास की लेखिका दोस्तों मन्नू भंडारी हो जाएंगी। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अच्छा, मन्नू भंडारी पढ़ के लगता नहीं कि ये महिला का नाम है ना, इससे कंफ्यूजन होती है, तो इसको ध्यान में रखिएगा। अगले प्रश्न में चलते हैं मित्रों। अगला प्रश्न है, हिंदी का प्रथम महाकाव्य किसे माना जाता है? हिंदी का प्रथम महाकाव्य किसे माना जाता है? ऑप्शन ए है मित्रों पद्मावत, ऑप्शन बी है रामचरितमानस, ऑप्शन सी है पृथ्वीराज रासो, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो हिंदी का प्रथम महाकाव्य किसे माना जाता है? ये पृथ्वीराज रासो को माना जाता है साथियों। ऑप्शन सी इसका सही और सटीक उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं साथियों। अगला प्रश्न है मित्रों, बीसल देव रासो के रचयिता का नाम क्या है? बीसल देव रासो के रचयिता का क्या नाम है? ऑप्शन ए है मित्रों चंद वरदाई, ऑप्शन बी है जगनिक, ऑप्शन सी है दलपति विजय, ऑप्शन डी है नरपति नाल। तो बीसल देव रासो के रचयिता कौन हो जाएंगे? ये नरपत नाल जी हो जाएंगे। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा मित्रों। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है साथियों, चंदायन किसकी कृति है? चंदायन किसकी कृति है? ऑप्शन ए है मित्रों जायसी, ऑप्शन बी है मुल्ला दाऊद, ऑप्शन सी है शेख नबी, ऑप्शन डी है मित्रों कुतुबन। तो चंदायन किसकी कृति है? ये मुल्ला दाऊद की है। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा साथियों। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है मित्रों, निम्नलिखित में से कौन सी रचना आधुनिक काल का राम काव्य है? निम्नलिखित में से कौन सी रचना है जो आधुनिक काल का राम काव्य है? तो ऑप्शन ए है रामचरितमानस, ऑप्शन बी है साकेत, ऑप्शन सी है रामचंद्रिका, ऑप्शन डी है पौमचरिउ। तो इसमें रामायण से कोई मिलता जुलता दिख रहा है? ये साकेत है। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। रामचरितमानस देख के इस रामचरितमानस पे मत लगाइएगा, ये साकेत होगा इसका, ठीक, जो राम काव्य से है, ठीक। अगले प्रश्न पे चलते हैं साथियों। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सी रचना तुलसीदास की तुल, तुलसीदास जी की नहीं है? इसमें देखना है तुलसीदास जी की कौन सी नहीं है। ऑप्शन ए है मित्रों बरवे रामायण, ऑप्शन बी है रामचंद्रिका, ऑप्शन सी है विनय पत्रिका, ऑप्शन डी है दोहावली। तो इनमें से तुलसीदास की कौन नहीं हो जाएगी? ये रामचंद्रिका, ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। रामचंद्रिका किसकी है मित्रों? ये केशवदास जी की है, ठीक, इसलिए तुलसीदास जी की नहीं होगी। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है मित्रों, निम्नलिखित में कौन सी रचना केशवदास जी की है?
कौन सी रचना इसमें पूछा है केशवदास जी की है। ऑप्शन ए है कवि प्रिया, ऑप्शन बी है गीतावली, ऑप्शन सी है पदावली, ऑप्शन डी है काव्य निर्णय। तो केशवदास जी की कौन सी इसमें है? ये कवि प्रिया, ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा साथियों। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है मित्रों, निम्न में से सूरदास की रचना कौन सी नहीं है? इसमें पूछा गया सूरदास की कौन सी रचना नहीं है, तो आइए पहचानते हैं कौन सी नहीं है। ऑप्शन ए है साथियों सूरदास, ऑप्शन बी है उद्धव शतक, ऑप्शन सी है साहित्य लहरी, ऑप्शन डी है सूर सारावली। तो इसमें सूरदास की रचना सूरदास सूरसागर भी है, सूरसागर है, साहित्य लहरी भी है और सूर सारावली भी है। तो कौन सा इसका उत्तर हो गया? ये उद्धव शतक जो हो जाएगा, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा साथियों। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है मित्रों, खड़ी बोली के प्रथम महाकाव्य, खड़ी बोली के प्रथम महाकाव्य का क्या नाम है? खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य जो है उसका क्या नाम है मित्रों? ऑप्शन ए है साकेत, ऑप्शन बी है कामायनी, ऑप्शन सी है प्रिय प्रवास, ऑप्शन डी है लोकायतन। तो खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य कौन सा है साथियों? ये प्रिय प्रवास, ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा। प्रिय प्रवास खड़ी बोली का प्रथम महाकाव्य माना जाता है। ठीक, अगले प्रश्न में चलते हैं। अगला प्रश्न है साथियों, भारत भारती के रचयिता कौन है? भारत भारती के रचयिता कौन है? ऑप्शन ए है मित्रों प्रेमचंद, ऑप्शन बी है निराला, ऑप्शन सी है सुमित्रा नंदन पंत, ऑप्शन डी है मैथिली शरण गुप्त। तो भारत भारती के रचयिता कौन है मित्रों? ये मैथिली शरण गुप्त जी हैं। ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं साथियों। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक उपन्यास जैनेन्द्र रचित है? जैनेन्द्र जी द्वारा कौन सा रचित उपन्यास है, यही इसमें पूछा गया है। ऑप्शन ए है पुनर्नवा, ऑप्शन बी है परख, ऑप्शन सी है सेवा सदन, ऑप्शन डी है एकदा नैमिषारण्य। तो इसमें जैनेन्द्र जी द्वारा कौन सा रचित हो जाएगा? ये परख, जो ऑप्शन बी है इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगले प्रश्न पे चलते हैं साथियों। हिंदी गद्य का जन्म जन्मदाता किसको माना जाता है? अगला प्रश्न है कि हिंदी गद्य का जन्मदाता किन्हें माना जाता है साथियों? ऑप्शन ए है प्रताप नारायण मिश्र, ऑप्शन बी है महावीर प्रसाद द्विवेदी, ऑप्शन सी है मित्रों भारतेंदु हरिश्चंद्र, ऑप्शन डी है बालकृष्ण भट्ट। तो हिंदी गद्य का जन्मदाता किसे माना जाता है? ये भारतेंदु हरिश्चंद्र जी को माना जाता है। ऑप्शन सी इसका सही उत्तर हो जाएगा साथियों। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है मित्रों, कवि कालिदास की अभिज्ञान शाकुंतलम का हिंदी अनुवाद किसने किया? क्या है? कवि कालिदास की, अच्छा कालिदास बोला जाता है, कालिदास नहीं होता है, कालिदास होता है, ठीक, तो सही पढ़ा करिए।
कवि कालिदास की अभिज्ञान शाकुंतलम का हिंदी अनुवाद किसने किया है? ऑप्शन ए है मित्रों सदा सुखलाल, ऑप्शन बी है गोस्वामी विठलनाथ, ऑप्शन सी है राजा शिव प्रसाद, ऑप्शन डी है राजा लक्ष्मण सिंह। तो कवि कालिदास की अभिज्ञान शाकुंतलम का हिंदी में अनुवाद किसने किया है? ये किया है राजा लक्ष्मण सिंह ने। तो ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा मित्रों। अगले प्रश्न में चलते हैं। अगला प्रश्न है साथियों, किस काल को स्वर्ण काल कहा जाता है? किस काल को स्वर्ण काल कहा जाता है? तो ऑप्शन देखते हैं इसका। ऑप्शन ए है रीतिकाल, ऑप्शन बी है भक्ति काल, ऑप्शन सी है आदिकाल, ऑप्शन डी है आधुनिक काल। तो किस काल को स्वर्ण काल कहा जाएगा? भक्ति काल को। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा साथियों। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है मित्रों, सूरदास के गुरु कौन थे? सूरदास जी के गुरु पूछा गया है। ऑप्शन ऑप्शन देखते हैं इसका मित्रों। ऑप्शन ए है रामानंद, ऑप्शन बी है मध्वाचार्य, ऑप्शन सी है रामदास, ऑप्शन डी है बल्लभाचार्य। तो सूरदास जी के गुरु कौन थे? ये बल्लभाचार्य थे। तो ऑप्शन डी इसका सही उत्तर हो जाएगा मित्रों। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है मित्रों, गागर में सागर क्या है? गागर में सागर भरने का कार्य किस कवि ने किया था? किसने किया था? आइए देखते हैं। ऑप्शन ए है मित्रों बिहारी, ऑप्शन बी है रस खान, ऑप्शन सी है घनानंद, ऑप्शन डी है सूरदास। तो गागर को सागर में भरने का मतलब क्या होता है? कम शब्दों में ज्यादा बता देना, ठीक। तो कौन करते थे ऐसा? ऐसा बिहारी जी करते थे। ऑप्शन ए इसका सही उत्तर हो जाएगा साथियों। अगले प्रश्न पे चलते हैं। अगला प्रश्न है मित्रों, वापसी। वापसी किस विधा में रचित है? वापसी जो है ये किस विधा में रचित है? ऑप्शन ए है मित्रों आत्मकथा, ऑप्शन बी है कहानी, ऑप्शन सी है संस्मरण, ऑप्शन डी है यात्रा वृत्तांत। तो वापसी किस विधा में रचित है साथियों? ये कहानी विधा में रचित है। ऑप्शन बी इसका सही उत्तर हो जाएगा मित्रों। तो अब हमारी भी बारी आपसे वापसी लेने की आ गई। तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और साथ बनाए रखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय हिंदी।